नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके और हमारे अपने प्लेटफॉर्म EXAM POWER के ऊपर। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है, आज का जो सेशन है उसमें हम Number System के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले एक पार्ट मैंने बनाया था जिसके अंदर Number System के काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने बताए थे। अगर आपने वो पार्ट नहीं देखा है तो आप Playlist चेक कर सकते हैं। NTSE के नाम से Playlist बना हुआ है जिसमें सारे Chapter वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और PYQs आपको विद सॉल्यूशन करवाए जा रहे हैं। तो आज की क्लास में आप लोगों का स्वागत है। आज के सेशन में, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है, वेलकम है। अगर आप नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं तो आपके पास में नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। तो अब फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है और ये सवाल जो है 2012 में पूछा हुआ है। क्वेश्चन को एक बार पढ़ते हैं, उसके बाद में इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन में कहा गया है, there are 540 student in a school for a PT drill, they have to stand in such a manner that number of row is equal to number of column. How many minimum student would be left, many minimum student would be left out in this arrangement. कहने का मतलब सिंपल सा यही है कि 540 स्टूडेंट है in a school for a PT drill. एक पीटी ड्रिल है जिसमें 540 बच्चे हैं, तो इसके अंदर आपको बताना है मिनिमम स्टूडेंट की बात की जा रही है। तो मिनिमम के केस में आप हमेशा ध्यान रखना, इसमें क्या बोला गया है, 540 स्टूडेंट की बात की जा रही है, तो नियरेस्ट परफेक्ट स्क्वायर आपको 540 के पास में देखना है। जब भी आपको इस टाइप के सवाल आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं तो जो भी नंबर दिया गया है उसके नियरेस्ट नंबर जो परफेक्ट स्क्वायर हो वो आपको देखना है। तो हमने क्या किया, हमने यहाँ पे लिखा, देखिएगा मैं आपको एक्सप्लेन करके बताता हूँ ईजिली ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि वास्तव में सवाल को करने का तरीका क्या है। आपको कुछ भी नहीं करना, आपको क्या देखना है, नियरेस्ट नंबर देखना है, ठीक है जी। Nearest perfect, nearest perfect square to 540, ठीक है, इज 529। कहने का मतलब ये है कि 540 के नज़दीक जो नियरेस्ट है, नियरेस्ट का मतलब होता है नज़दीक, परफेक्ट स्क्वायर नंबर जो है वो है आपका 529, 529। तो क्या 529 आपका आंसर है? जी नहीं। तो आंसर क्या होगा, जो परफेक्ट स्क्वायर होता है नियरेस्ट जिस नंबर के, उन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो आपका राइट आंसर होगा। यानी 540 में से इसी नंबर के नियरेस्ट जो परफेक्ट स्क्वायर है उसको आप सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, यानी 529 को आप सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, तो आपका जो रिजल्ट निकल के आएगा वो निकल के आएगा 11, और यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आशा करता हूं आप लोगों को समझ में आ चुका है कि कैसे मैंने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है, किस तरीके से मैंने इस क्वेश्चन को डील किया है। अब चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि सबसे ज़्यादा, सबसे प्यारा, सबसे अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, find the smallest square number that is divisible by each of the numbers 4, 9 and 10। मतलब ये कि एक छोटे से छोटा Square number, smallest square number निकालिए जो कि 4 से 9 से और 10 से डिविजिबल है। किससे है? डिविजिबल है। मतलब आपको पहले क्वेश्चन का फॉर्मेट समझना है, मतलब आपको एक ऐसे छोटे से छोटा नंबर चाहिए, ठीक है, जिसको अगर आप 4 से डिवाइड करते हैं, ठीक है, तो एग्जैक्टली डिविजिबल हो जाता है, मतलब रिमाइंडर 0 आ जाता है, ठीक है। एग्जैक्टली डिविजिबल का मतलब रिमाइंडर 0। उसी सेम नंबर को जब आप किससे डिवाइड करोगे, 9 से, तब भी आपका जो रिमाइंडर है वो 0 आ जाएगा। और उसी सेम नंबर को, उसी सेम नंबर को आप डिवाइड करोगे 10 से, तब भी आपका रिमाइंडर 0 आ जाएगा। तो बताओ वो नंबर क्या है, यानी कि यहाँ पे क्या आएगा ये आपको बताना है। I hope कि आपको लैंग्वेज क्वेश्चन की समझ में आ गई है। और ये जो क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं, ये जो क्वेश्चन है ये आपके NTSE 2012 में पूछा हुआ सवाल है, तो बिल्कुल भी आप सवाल को हल्के में ना लें। तो ऐसे सवाल को करने के लिए कुछ भी नहीं करना रहता। ये जो 4 है, 9 है और ये जो 10 है, इसका आपको लेना है एलसीएम, यानी एलसीएम ऑफ, ठीक है ना, LCM of 4, 9 and 10, यानी 4, 9 और 10 का आपको एलसीएम लेना है। तो 4, 9, 10 का जो एलसीएम आपने लिया वो कितना निकल के आ गया, वो निकल के आ गया 900। एलसीएम कैसे लेते हैं I hope आप लोगों को पता है। अगर आपको नहीं पता है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करना, मैं नेक्स्ट वीडियो और भी बेसिक से चलूंगा अगर आपको एलसीएम निकालना भी नहीं आता है तो। तो 900 आपका करेक्ट आंसर हो गया। आप चेक करके देख लीजिए, अगर 900 को आप 4 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर 0 आएगा, 900 को आप 9 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर 0 आएगा। एग्जैक्टली डिविजिबल का मतलब क्या होता है कि रिमाइंडर 0 आना चाहिए, और 900 को जब आप, अ, 10 से डिवाइड करेंगे तब भी रिमाइंडर क्या आएगा, 0 आएगा, 10 नहीं आएगा, 0 आएगा। I hope आपको ये सवाल समझ में आ चुका है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल है फाइंड द वैल्यू ऑफ, क्या वैल्यू है, क्या क्वेश्चन है, मैं यहाँ पर लिख के आप लोगों को बताता हूँ। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार दिया हुआ है कि 30 की पावर एन, एन मल्टीप्लाई 3 की पावर टू एन, 3 की पावर टू एन मल्टीप्लाई 2 की पावर 2 की पावर एन डिवाइड बाय 2 की power n divide, uh, divide by 6 की पावर एन मल्टीप्लाई 2 की पावर एन मल्टीप्लाई 3 की पावर थ्री एन, ठीक है, 3 की पावर थ्री एन। ये सवाल भी NTSE 2012 में पूछा हुआ है। अब इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होगा तो वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए सर्ड्स एंड इंडाइसेस आप लोगों ने पढ़ा होगा, आपने काफ़ी सारे बच्चों ने, अ, जो है वो सर्ड्स एंड इंडाइसेस का जो चैप्टर है वो अच्छे से क्लियर किया होगा, तो उसी के अकॉर्डिंगली हम इसको सॉल्व करेंगे। कैसे करेंगे देखना, आपको जो चीज़ गिवन है सबसे पहले आप उनको नोट कीजिए। आपको गिवन है 30 की पावर एन मल्टीप्लाई 3 की पावर टू एन मल्टीप्लाई 2 की पावर एन, 2 की पावर एन, ओके। और डिवाइड में दे रखा है आपको क्या, 6 की पावर एन मल्टीप्लाई 2 की पावर एन मल्टीप्लाई 3 की पावर थ्री एन मल्टीप्लाई 3 की पावर थ्री एन। अब देखिए इस सवाल को सॉल्व करने का जो मेथड है, जो तरीका है, वो बहुत ही सिंपल होता है। जब भी आपको ऐसे टाइप के सवाल मिलते हैं ना, तो आप इनको ना ब्रेक करने की कोशिश करो। आप 30 को ब्रेक करो, आप 3 को ब्रेक करो, आप 2 को ब्रेक करो, 6 को ब्रेक करो, 2 को ब्रेक करो, 3 को ब्रेक करो, इन सभी को आप ब्रेक करने की कोशिश करो। यानी ये जो 30 है इसको अपन क्या लिख सकते हैं, 2 की पावर एन मल्टीप्लाई एंड और क्या लिख सकते हैं, पाँच दूनी दस या तीस, यानी कि थ्री की पावर एन, ठीक है, मल्टीप्लाई फाइव की पावर एन, यानी कि ये जो थर्टी था इसको अपन क्या लिख सकते हैं, two into three into five, ऐसा लिख सकते हैं। बिल्कुल सर ऐसा लिखा जा सकता है, ठीक है जी, समझ में आ रहा है सबको। फिर मल्टीप्लाई हम कर देंगे, ये थ्री की power two n as it is हो जाएगा, बिल्कुल सर, मल्टीप्लाई टू की power n as it is हो जाएगा, बिल्कुल सर एज इट इज हो जाएगा। यहाँ तक आई होप आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी परेशानी नहीं है। अब देखिए आगे आपको सिक्स की पावर एन है, इसको आप क्या लिख सकते हैं, टू की पावर एन मल्टीप्लाई थ्री टू जा सिक्स होता है ना, थ्री की पावर एन लिख सकते हैं, टू की power n as it is, three की power three n as it is. तो आपने ऐसा कैसा लिखते हुए जाइए, यानी टू की पावर एन आपने एज इट इज रख दिया, मल्टीप्लाई थ्री की पावर थ्री एन आपने एज इट इज रख दिया। अब देखिए जो कट रहे हैं उनको काट दो, टू की पावर एन से टू की पावर एन कैंसिल हो गया, थ्री की पावर एन से थ्री की पावर एन कैंसिल हो गया, टू की पावर एन से टू की पावर एन कैंसिल हो गया, थ्री की पावर थ्री एन है, थ्री की पावर टू एन है। तो इसको अगर आप आइडेंटिटी लगाओगे कौन से वाली की, ए की power m divided by a की पावर एन, ए की पावर एन, तो वो क्या हो जाता है, ए की पावर एम माइनस एन हो जाता है, ठीक है। और सिमिलरली एक आइडेंटिटी ये भी होती है कि बेस जब इक्वल होता है और मल्टीप्लाई का साइन है तो पावर ऐड हो जाती है, ठीक है। तो ए की पावर एम मल्टीप्लाई ए की पावर एन क्या हो जाएगा, ए की पावर एम प्लस एन। ये दो आइडेंटिटी होती है, अगर आपको दिखाई नहीं दे रहा है तो मैं थोड़ा सा साइड हो जाता हूँ, क्लियर है। चलिए तो अब देखिए यहाँ तक हमने लिखा, अब मेरे पास में जो चीज़ बची हुई है एक बार उसको लिख लेते हैं। मेरे पास में क्या क्या बचा हुआ है, फाइव की पावर एन मल्टीप्लाई थ्री की power two n upon upon three की पावर थ्री एन। अब मैंने एक चीज़ ऑब्जर्व कर रहा हूँ कि ये थ्री है, ये थ्री है, ये दोनों अपॉन में है, तो मतलब ये वाली आइडेंटिटी अगर मैं यूज करूंगा तो मेरा काम आसानी से हो जाएगा, बिल्कुल सर। तो आप देखिए थ्री की पावर टू एन है और थ्री की पावर थ्री एन है, यानी बेस इक्वल होता है, पावर सब्ट्रैक्ट होती है, तो टू एन में से थ्री एन को माइनस करेंगे तो माइनस का एन बचेगा ऊपर, यानी कि ये कुछ इस प्रकार रिजल्ट आ जाएगा। इसको सॉल्व करने पे, इसको सॉल्व करने पे आएगा फाइव की पावर एन मल्टीप्लाई थ्री की पावर माइनस एन। अब ये जो माइनस एन है इसको नीचे ले जाएंगे तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब ये हुआ कि फाइव की पावर एन अपॉन थ्री की पावर एन, ठीक है जी। अब इसको अगर आप होल पावर में लिखना चाहते हो तो आप इसको ऐसा लिख सकते हैं फाइव अपॉन थ्री की पावर एन, ठीक है जी। और ये हो गया आपका करेक्ट आंसर। आई होप आप लोगों को अच्छे से समझ में आ चुका है कि मैंने जो आप लोगों को बताया, मैंने जो आप लोगों को सिखाया वो क्या था और उसको करने का तरीका, उसको करने का जो मेथड था वो क्या था, और आपने अच्छे से किया, करेक्ट आंसर आपके सामने आ गया है, ठीक है। अब चलते हैं अपन अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री के बाद आता है क्वेश्चन नंबर फोर, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। क्या है question, if three is the least prime factor of number A and seven is the least prime factor of number B, then the least prime factor of A plus B is what. A plus B का जो लीस्ट प्राइम फैक्टर होगा वो क्या होगा। NTSE 2014 में ये सवाल पूछा हुआ है, तो मैं इसको यहाँ पे करके बताता हूँ, देखिएगा। यानी कि ए एंड बी क्वेश्चन में जो चीज गिवन है उसके अकॉर्डिंगली ही मैं काम कर रहा हूँ। A and B are, are odd number, क्या बोला गया है, आर ओड नंबर, ठीक है जी। A and B are odd number. आप भी हैं सॉल्यूशन साथ साथ में लिखते जाइएगा हर एक सॉल्यूशन को। सो So A plus B, so A plus B जो है इज इवन, ठीक है, क्योंकि क्यों इवन, इवन क्यों, क्योंकि आप एक चीज का हमेशा ध्यान रखना, मैं यहाँ पे सेपरेट करके आपको बता देता हूँ कि जो ओड नंबर होता है A and B, odd number और ओड नंबर को यदि ऐड किया जाता है तो रिजल्ट हमेशा क्या आता है बेटा, इवन आता है। हमेशा ध्यान रखना, कोई भी दो ओड नंबर लो उनका सम करो, जैसे 1 जो है वो ओड नंबर है, 3 जो है वो ओड नंबर है, दोनों को ऐड करेंगे जो रिजल्ट आएगा 4 आएगा, और 4 क्या है, इवन है। तो यानी कि दो ओड नंबर का सम हमेशा रिजल्ट आपको इवन देता है। तो क्वेश्चन में मैंने सेम चीज लिखी जो क्वेश्चन में था उसके अकॉर्डिंगली मैंने काम किया कि A and B are odd number, so A plus B is even, यानी ए और बी को ऐड किया तो ये इवन बन गया। यहां तक बात समझ में आई। So, so, so least, so least, colour change कर लेता हूं, so least prime factor, so least prime, so least prime factor, so least prime factor of A plus B is, is, जल्दी से बोलो क्या होगा, 2 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा। कैसे होगा 2, देखो if 3 is the least prime factor, if 3 is the least prime factor of number A and 7 is the least prime factor of number B, यानी A का जो लीस्ट प्राइम फैक्टर है वो आपको दे रखा है 3, B का जो लीस्ट प्राइम फैक्टर दे रखा है वो दे रखा है 7, ठीक है ना। अब मेरी बात सुनो, इनको सम करेंगे तो इवन आएगा, तो ऑब्वियस सी बात है then the least prime factor of A plus B, यानी अगर नंबर को सम किया तो इवन आया, तो इनके जो लीस्ट प्राइम फैक्टर है उनको सम करने पे भी इवन आ रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है कि जो सबसे छोटा निकल के आ रहा है वो तो 2 ही निकल के आ रहा है, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो गया, 2 हो गया। अंडरस्टैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला सवाल भी बहुत प्यारा है। क्वेश्चन क्या है, the HCF of any two prime number A and B is what, यानी कोई भी दो प्राइम नंबर होते हैं उनका एचसीएफ क्या आता है। तो हमेशा ध्यान रखना कि HCF of two prime number जो है वो 1 आता है। क्या आता है बेटा, जल्दी से लिखो, कितना आता है, हमेशा 1 आता है। ये हो गया आपका करेक्ट आंसर। क्लियर है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिएगा, the total 2 digit number which are divisible by 5, यानी ऐसे कितने नंबर हैं 2 डिजिट के जो 5 से डिवाइड हो जाते हैं, जो 5 से डिवाइड हो जाते हैं। तो सबसे पहला 2 डिजिट का नंबर आता है 10, जो कि 5 से डिवाइड हो रहा है। उसके बाद आता है 15, उसके बाद आता है 20। अब इन सब में 5 5 ऐड करते जाओ, ठीक है ना। 20 के बाद में आता है 25, 25 के बाद में आता है 30, 30 के बाद 35 एंड सो ऑन। सब में 5 5 ऐड करते जाओ जब तक 2 डिजिट बनते हैं, जब तक 2 डिजिट बनते हैं। तो सबसे लास्ट का जो 2 डिजिट नंबर होगा वो होगा 95, ठीक है। तो ये टोटल अगर आप काउंट करोगे ना इनको लिख करके, तो टोटल जितने निकल के आएंगे वो निकल के आएंगे 18, यानी 18 नंबर ऐसे होंगे जो आपके 5 से डिविजिबल हो रहे हैं, 2 डिजिट के नंबर 18 नंबर ऐसे होंगे, ठीक है। अगला सवाल, अगला सवाल दोस्तों आपकी स्क्रीन पे, अमंग द नंबर 2 की पावर, ये वाला सवाल भी मैं बहुत ही अच्छा समझता हूँ और ये वाला सवाल जो है 2015 में पूछा हुआ है तो इंपॉर्टेंट भी है। आप देखना क्वेश्चन बड़ा प्यारा है। क्वेश्चन है कि अमंग द नंबर्स 2 की पावर 250, 2 की पावर 250, फिर कॉमा 3 की पावर 3 की पावर 200, 3 की पावर 200, 4 की पावर 150, 4 की पावर 150 एंड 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 5 की पावर 100, ठीक है। द ग्रेटेस्ट इज, यानी इन सब में ग्रेटेस्ट कौन है, इन सब में बड़ा कौन है, ये आप लोगों को बताना है। तो मुझे एक चीज बताओ, 2 की पावर दे रखी है आपको कितनी, 250 दे रखी है, यानी 250 दे रखी है। तो बड़ा चेक करने के लिए हम एक काम करते हैं, इन सब की पावर सेम बना लेते हैं, क्योंकि अगर सबकी पावर सेम हो जाएगी तो मुझे पता चल जाएगा कि इनमें से बड़ा कौन है, ठीक है ना। पावर सेम नहीं है इसीलिए हम कंफ्यूज हैं कि इनमें से बड़ा कौन है, तो हम पहले ना इनकी पावर को सेम बनाते हैं। तो सेम बनाने के लिए 2 की पावर 250 है, आप बताओ 2 की पावर 250 को आप क्या लिख सकते हो, तो आपका जवाब होगा सर 2 की पावर 250 को हम लिख सकते हैं 2 की पावर 5 को हम अंदर मल्टीप्लाई कर लेंगे और बाहर हम कितना रख देंगे, 50 रख देंगे। यहां तक बात ठीक है? बिल्कुल सर यहां तक बात ठीक है, ऐसा कर सकते हैं बिल्कुल। सिमिलरली 3 की पावर 200 है, क्या है, 3 की पावर 200 है, तो इसको पावर 50 बनाने के लिए क्या कर सकते हैं, तो आपका जवाब होगा सर 3 की पावर 4 लिख देंगे और ऊपर में पावर क्या आ जाएगी, 50 आ जाएगी। बिल्कुल भाई साहब ऐसा कर सकते हैं, सबको पता होगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट आता है 4 की पावर 150, 4 की पावर 150 जो है उसको अपन क्या लिख सकते हैं, जल्दी से चेक करके मुझे बताओ, तो आपका जवाब होगा सर 4 की पावर 3 लिख देंगे और ऊपर पावर 50 लिख देंगे। सिमिलरली जो 5 की पावर 100 है इसको तो बहुत ही इजीली आप निकाल सकते हो, क्या लग दो, क्या कर दोगे बताओ, 5 का स्क्वायर कर देंगे सर और पावर 50 कर देंगे, ठीक है जी। अब इन सबको थोड़ा सा और एक्सपेंड कर लो, थोड़ा सा और एक्सपेंड कर लो सबको, तो सबको थोड़ा सा एक्सपेंड करोगे, 2 की पावर 5 को आप क्या लिख सकते हो, 32 लिख सकते हो, 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2 ऐसा करते हो ना तो 32 आता है, तो 32 की पावर 50 हो जाएगा। सिमिलरली 3 की पावर 4 को आप क्या लिख सकते हो, 81, 3 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 3 करेंगे तो 81 की पावर 50 हो जाएगा। सिमिलरली 4 की पावर 3 जो है, 4 की पावर 3 जो आपको गिवन है इसको भी आप सॉल्व कर सकते हो, क्या हो जाएगा, 4 मल्टीप्लाई 4, 4 चौक 16, 16 चौक 64, यानी 64 की पावर क्या हो जाएगी, 50 हो जाएगी, ठीक है ना। सिमिलरली, सिमिलरली 5 का स्क्वायर होता है 25, 25 की पावर 50। अब जब आपने पावर सेम बना ली है, जब आपने पावर सेम बना ली है यानी सबकी पावर सेम है, ये भी सेम, ये भी सेम, ये भी सेम, ये भी सेम, अगर सबकी पावर सेम है तो ये जो आपका नंबर होता है इनमें जो सबसे बड़ा नंबर होगा वही सबसे बड़ा नंबर होगा, यानी 81 है तो सबसे बड़ा नंबर, यानी इन सब में 81 किसको देखने पे आ रहा था, 3 की पावर 200 से, यानी कि 3 की पावर 200 सबसे बड़ा नंबर हो गया। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया है, मैंने जिस तरीके से आप लोगों को एक्सप्लेन किया, बताया, उस तरीके से आपको अच्छे से क्लियर हो चुका है। अगर क्लियर हो चुका है थम्स अप जरूर कर दो। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं।
अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 है, if the LCM of 12 and 42 is ten m plus four then the value of m is what. M का वैल्यू क्या होगा ये आप लोगों को बताना है। मुझे एक चीज बताइए, इसने कहा कि LCM of 12 and 42 is ten m plus four, और आप वैसे एलसीएम निकालेंगे तो क्या आएगा? देखिए एलसीएम निकालिए आप, एलसीएम निकालेंगे किसका, एलसीएम ऑफ 12 एंड 42, मतलब 12 और 42 का आप एलसीएम निकालते हैं तो आपको मिलता है 84। कितना मिलता है बच्चों? 84 मिलता है, यानी 84 मिलता है, ठीक है। तो LCM of 12 and 42 is equal to 84 है, और यहाँ पे एलसीएम इतना दे रखा है तो मतलब ये दोनों आपस में बराबर होंगे, मतलब टेन एम प्लस फोर जो है वो बराबर हो जाएगा 84 के, किसके? 84 के। तो एम की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, टेन एम बराबर 84, 84 minus four is equal to what, 80, is equal to what, 80। तो एम बराबर कितना आ जाएगा, 80 को डिवाइड कर देंगे हम किसके साथ, 10 के साथ, तो एम बराबर निकल के आ रहा है 8। कितना निकल के आ रहा है बच्चों, 8, यानी कि 8 निकल के आ रहा है। आई होप समझ में आ गया है, क्लियर है। 8 के बाद क्वेश्चन नंबर 8 के बाद आता है क्वेश्चन नंबर 9, जो कि बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। मुझे बहुत अच्छा लगता है ये पर्सनली ये क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है, एफ वन बराबर एफ टू बराबर वन एंड, एंड एफ एन बराबर, एंड एफ एन बराबर, एफ एन बराबर F N minus one plus F N minus two, ठीक है। Then the value of F five, F five की वैल्यू आप लोगों को निकाल के बतानी है कि एफ फाइव की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, ठीक है। आप इजीली बता सकते हैं, मुझे पता है। देखिए क्वेश्चन में क्या चीज गिवन है, क्वेश्चन में सबसे पहले गिवन है कि एफ वन बराबर एफ टू बराबर वन, ठीक है। एफ वन और एफ टू आपस में क्या है, बराबर है, और हमें क्या चाहिए, F nine, sorry F N, F N कितना दे रखा है, एफ एन बराबर F N minus one plus F N minus two, ठीक है, यही चीज गिवन है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो एन की जगह पे क्या आएगा, एफ वन और एफ टू की तो वैल्यू अपने पास में है, अपने को एफ फाइव चाहिए ना, तो पहले हम एफ थ्री निकालेंगे, फिर एफ फोर निकालेंगे, फिर एफ फाइव निकालेंगे। या तो आप डायरेक्टली एफ फाइव लिख सकते हैं क्या, डायरेक्टली एफ फाइव नहीं लिख सकते, तो हम क्या करेंगे, एफ एन चाहिए, यानी एफ वन यहाँ पे एफ थ्री रख देंगे, एन की जगह पे थ्री रख रहे हैं, तो एफ थ्री बराबर क्या हो जाएगा, F three minus one plus F three minus two, ठीक है, जो कि कितना निकल के आ रहा है आप देख लो, आप देख लो एफ थ्री माइनस वन कितना होता है, एफ टू होता है, ठीक है, plus F three minus two, three minus two, अरे यार यहाँ पे हाँ three minus two, three minus two कितना होता है, एफ वन होता है, तो एफ वन और एफ टू की वैल्यू कितनी है, वन वन है, तो यहाँ पे देखो ये वन हो गया, ये वन हो गया, बराबर कितना आ गया, टू आ गया, मतलब एफ थ्री की वैल्यू कितनी आ गई, टू आ गई। तो अब निकालेंगे हम एफ फोर, तो एफ फोर यानी कि यहाँ पे जो एन दिख रहा है इसकी जगह पे चार रख देंगे। जिस तरीके से एफ थ्री निकाला था तो एन की जगह पे थ्री रखा था, वैसे ही एफ फोर निकालने के लिए एन की जगह पे चार लिख देंगे। तो एन की जगह पे चार लिखेंगे तो क्या होगा, एफ Four minus one plus F four minus two, four minus two. Solve करेंगे तो बेटा क्या होगा, ध्यान से देखना, फोर माइनस वन यानी F three plus four minus two मतलब F two, understand, is equal to what, F three की वैल्यू मैंने निकाली टू, तो ये आपने टू लिख दी, प्लस एफ टू की वैल्यू होती है वन, तो ये आपने वन लिख दी, टू प्लस वन कितना होता है थ्री, यानी एफ फोर जो है वो कितना निकल के आ गया, थ्री निकल के आ गया। अब, अब, अब चाहिए मेरे को क्या, एफ फाइव चाहिए, तो एफ फाइव निकालेंगे तो कैसे निकलेगा, एन की जगह पे फाइव को रखना पड़ेगा, तो एन की जगह पे फाइव रखेंगे यानी F five minus one plus F F F F F F five minus two बराबर कितना हो जाएगा, एफ फोर आ जाएगा यहाँ पे तो, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, एफ थ्री आ जाएगा। गॉट इट। तो एफ फोर की वैल्यू आपने निकाली थ्री प्लस एफ थ्री की वैल्यू कितनी थी आपने अभी अभी निकाली ऊपर ही ऊपर टू, तो थ्री प्लस टू कितना हो गया, फाइव हो गया। तो इसका मतलब क्या हुआ कि मुझे पूछा गया था एफ फाइव कितना होगा, तो मैंने बता दिया कि भाई एफ फाइव जो होगा वो आपका फाइव निकल के आएगा, five is the correct answer. I hope आप लोगों को समझ में आ गया है कि कैसे इस क्वेश्चन को मैंने सॉल्व किया, कैसे मैंने ये सवाल को डील किया। अगला सवाल देखिए, ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही अच्छा सवाल है। मैं सवाल को लिखता हूँ। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हर सव-, हर सेशन के अंदर, हर वीडियो के अंदर मैं जो है वो आप लोगों को एच डब्ल्यू देता हूँ और आप सारे बच्चे कमेंट करके मुझे बताते भी हैं कि इसका आंसर सर ये होगा, इसका आंसर सर ये होगा। तो आशा करता हूँ कि इसके अंदर भी आप जो है वो मुझे कमेंट करके बताएंगे कि इसका आंसर ये होने वाला है। क्या है क्वेश्चन, ध्यान से समझो। क्वेश्चन दे रखा है A upon B, A upon B बराबर हो गया x minus A upon B की पावर एक्स माइनस वन बराबर A plus B, sorry B upon A, B upon A की power x minus three, x minus three. Then the value of x will be, यानी एक्स की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन दे देता हूँ, ऑप्शन ए जो है वो वन होगी, या फिर ऑप्शन बी थ्री होगी, या फिर ऑप्शन सी टू होगी, या फिर ऑप्शन डी फाइव होगी। ठीक है, तो ए बी सी डी चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चारों में जो आपका सही जवाब है वो आप बता दीजिएगा कमेंट करके कि सर ऑप्शन ए इसका सही जवाब है, ऑप्शन बी इसका सही जवाब है, ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। तो मैं लेता हूं विदा, आज के लिए इतना काफ़ी है। अगर वीडियो पसंद आती है, मेरे द्वारा जो एफर्ट लिए गए हैं, और डेली रात को आठ बजे मैं लाइव आता हूं, तो उस क्लास को भी आप जरूर ज्वाइन करें। वहां पे पूरा बेसिक कोर्स चल रहा है, जो भी बच्चे ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में NTSE देने वाले हैं वो बच्चे उस कोर्स को कंप्लीट करें, क्योंकि उससे बाहर कुछ भी आपको नहीं मिलने वाला है। तो मिलते हैं दोस्तों कल फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, खिलखिलाते रहना। Tata bye bye, take care, love you, keep supporting and keep sharing.